माइनस फाइव डिगरी है यहांगा टेंपरिचर पानी विल्कुल जमा हुआ है यहांपे दोस्तों आज हम हम हिमाचल की एक खुबसूरत वैली को एकस्प्लोर करने के लिए जा रहे हैं राजगंदा वैली जो की कांगड़ डिस्ट्रिक में बढ़ती है और बहुत ही खुबसूरत वैली है यहां तक जाने के लिए रास्ता बहुत ही रोमांचक वह बहुत ही आकरशक है आपको सुन्दर चाय के बागान घने देवदार के बेड और धौलाधार की परवत शिंखलाओं के नजारे आपको इस पूरे रास्ते में देखने के लिए मिलेंगे तो गैज आप इस पूरे वीडियो को देखेगा इस वीडियो में मैं आपको इस कैम्पिंग साइट के बारे में पूरा बताऊंगा कि यहां रहने खाने का इतना खर्चा है और यहां तक कैसे पहुँचा जा सकता है हम लोग राजगुंदा रात को काफी लेट पहुचे जिस वज़े से हम लोग रात को जादा वीडियो शूट नहीं कर पाए बडगाइज रियली यहां पर हमरे रात को कैम्पिंग में जो इंजॉय किया उसको बेयान करना बहुत मिश्किल है तो आप रात का ये वाला एक वीडियो देखिए बहुत बड़ी आप मौसम है अभी सुवा के देखिए साड़े साथ हुए और मेरे पिछे आप देख रहे हैं बरफ है यहां पर पड़ी हुई कल हम लोग आगे थे यहां पर रात को तो रात को अंधेरा काफी हो गया था साड़े साथ बच गये थे जिसकी वज़े से मैं र राजगुंदा वैली में मना रहे हैं तो राजगुंदा वैली का मैं आपको छोटे सा बता देता हूं कि यह जो है वो डिस्रेक कांगडा में पढ़ता है और मंडी से लगबग 80 किलोमेटर्स है जो लोग दिली से आना चाहते हैं उनके लिए तकरीबन यह 500 किलोमेटर्स की जरनी रहेगी बहुत बढ़िया है तो हम लोग यहां पर स्नो वैली केंप्स में यहां रुके हुए हैं मैं आपको यहां का नजारा दिखाता हूं और उपर पहाडों पर स्नो फॉल हो रहा है हम लोग यहां कल पहुंचे थे पांच लोग थे हम लोग जिसमें से सुमन थी म और अंकुर था जिनको आप लोगों ने जो हमारा मोर्ने बाला विडियो यह कि अपने देखा उगा जिन लोगों में वह वीडियो नहीं देखा तो उपर आई बिटन में central लिंका रहा है तो इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, चलिए सबसे पहले मैं आपको यहां का नजारा दिखाता हूँ, यह हैं हमारे टेंट्स, यहां पर हम रुके थे, नजारा देखिए आप सुबसुबा का टाइम है, बादल है आस्मान में, तो क्लियाइटी थोड़ी आपको कम आरी यह बड़ा बंगाल के पहाड है, तो यहां पर उपर स्नूफॉल हो रहा है, और यह सामने जो आप रोट देख रहे हैं, यह वाला रोट देख रहे हैं, यहां से हम लोग आए हैं, चलिए, अब मैं आपको यहां किचन दिखाता हूँ, जहां पर हम लोगों ने रात को इनर किया था, यह सुमन है पिछे, हाई कर रही है, यह रवीश है, यह मंजीत है, हाई कर दो, और आपका नाम साहिल, साहिल, यह साहिल है, यह है वाइफ मेरी, मेरा ठाकुर, और एक चीज़ देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ, यह जो चीज़ है, यह सामने, इसको बोल यह साहिल, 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 यह सा अब पर जायेंगे और प्लेग्राउंट टाइप का उपूरा एक्स्टोर करेंगे आप हम लोग जा रहे हैं यहां से थोड़ा सा ट्रेकिंग के लिए निकल रहे हैं हम लोग यहां से रात को आये थे अब मैं आपको दिखाता हूं यह देखिया आप मेरे पीछे ट्रैक देख तो इस ट्राइम जो है वो टेंप्रेचर वो बिल्कुल डाउन है तो सारे देखिए बरफ जमीवी है मैं भी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे रोड जिसकी वज़े से हम लोग रात को व्लॉग नहीं कर पाए क्यूंकि हम लोग काफी लेट हो गे थे तो यहाँ बड़ा शोर शराप चला हुआ है और जिसको भी यहाँ पर नेचर स्कॉल आती है वो यह बना हुआ है यहाँ पर ट्वालेट यहाँ पर जाना पड़ता है ट्वालेट के लिए और भाई साब बहुत थंडी है बहुत टेंप्रेचर डाउन है व्यू बहुत शानद और सामने देखिए आप पहाड़ी पर स्नोफॉल हो रहा है तो यहां का टेंप्रेचर जो है वो माइनस फाइव डिगरी दिखा रहा है यह देखिए अगर आप देख पा रहे हैं माइनस फाइव डिगरी है यहां का टेंप्रेचर तो एक चीज़, एक information मैं आपके साथ और share करना चाहता हूँ, यहाँ पर जो connectivity है guys, वो connectivity है यहाँ पर सिर्फ जीयो की और BSNL की, यह दो ही network काम करते हैं, इसके अलबा है हाँ पर कोई भी network काम नहीं करता है, पानी बिल्कुल जमा हुआ है यहाँ पर, यह रेखिए, यह बरफ इतनी है और देखे, गाउं में अभी आपको कोई भी नजर नहीं आ रहा है, राजगुंदा विलेज के अंदर एंटर कर गए है हम लोग, और यहाँ देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ, हम यह एक्स्प्लोर कर रहे हैं, छोटा सा मंदीर है यहाँ पर, अभी आप देख कितनी वर्फ है, क्या वात है अहाँ, देखिए गाइस, यहाँ कम से कम छेशे इंच बर्फ है, और बहुत संभल के थोड़ा चलना पड़ रहा है, क्योंकि बिल्कुल जमी भी है, पाला पड़ा हुआ, इस बर्फ के उपर तो, स्लिप होने के थोड़े से चांसिस रहते हैं, मैं आपको रख्मेंट करू आप लोग जब भी ऐसे मौसम में आये हैं, तो एटलीस्ट आप लोग स्नोशू ज़रूर लेके आए, उनका बेनेफिट होता है कि एक तो वो स्लिपने करते हैं, और दूसरा आपके पैर गिले होने से बच जाते हैं, तो गाइस देखिए, अब हम लोग बरफ में ट्रैक कर जा रहे हैं और पिछे रविश जी हैं, ये फस्स टाहिं और इनके बारे में मैं आपको बदा देता हूँ, ये आए हैं वे सोनी बसे तो इनका ये फस्स ट्रैक है स्नू पर तो रविश भाई कैसा लग रहा ए आपको, तो आप ने प्ले पार्ढ़ देखिए, फस्स आम एक लूट सो पहुंच गया हैं एक बहुत खुबशूरत जगह में हमें सुमन लेके आई है यहां पर क्यूंकि सुमन ही यहां पर दो बार पहले आचुकी है यह थार्ट इम है सुमन का तो मैं आया था यहां पर बट मैं राजगुंदा विलेज नहीं आये था मैं नीचे रोड त पीछे तो तब तक आप यह नजारा ही जोए कीजिए आप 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 कि इस टाइम हम लोग कर रहे हैं ब्रेकफस्ट और टाइम आठ बच के पैंतालीस मिनिट हो गया है सुबा सन्राइज हो गया है धूप लगी है गुंगुनी और हम बहार यहां उपन में बैठ के कर रहे हैं ब्रेकफस्ट परस्ट में तो इन लोगों ने सुमन कैसा है टेस्ट की है तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं और उसके बाद फिर आप से बात करते हैं दोस्तों इस वक्त मेरे साथ हैं संपजी जो यहां के ओनर है कियर टेकर है सब कुछ है आल इन वन है तो कुक भी हैं बहुत अच्छे से खाना बन आते हैं यह एक बार से आप फिर से हमारे व्योंस को हैलो कर दो तो आप बताएं संपजी जो ही आपका स्टो कियाम्पिंग यहां पर आप बताएं आप कब से लेकर कब तक सीजन होता है कैंपिंग का अब तो यह मतलब अक्टूबर से लेकर और कब तक आपका मार्श तक आपकी कैंपिंग चलती है तो आप यहां पर कितने लोगों को अकॉमडेट कर सकते हो तो आप अगर बताना चाहें कि आपका क्या चार्ज करते हो कैसे चार्ज करते हो आप वहां देखके बताएं आप जाहें तो गाइज यह बता रहे हैं कि 700-700-800 पर तक चार्ज करते हैं डिपेंड्स अपन सिच्वेशन कैसा यहां का वैदर है कैसी यहां के सरकंस्टांसिस उसके अकॉर्डिंगे चार्ज करते हैं जिसमें आपको तीनों टाइम का खाना दोगे अच्छा तो बहुत बढ़ी है और चाही के लिए तो संपजी आप एक बार हमारे वीवर्स को अपना नंबर बोल दो ताकि जो यहां आना चाहें वो आपको कंटेक्ट कर सकें एक बार बोल दें आप नंबर अपना 962 564 187 687 तो गैज यह नंबर आपका स्क्रीन पर आ रहा अब टाइम आ गया है यहां से विदा लेने का और हम लोग अब राजगुंदा से निकल रहे हैं हमारे जो संपध भाई है जो ओनर आपका संपध भाई बहुत बहुत थैंक यू आपने बहुत अच्छे से हम सब का खयाल रखा और बहुत अच्छी सेवा की बहुत अच्छ वीडियो में कुछ व्यूवेर्स को तो आप बोल सकते हैं प्लीज क्या पोले सब आपने सब कुस बोल दिया चालो ठीक है बहुत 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 थैसे लिए नीचे के लिए जहां हम लोगों ने गाड़ी खड़ी किया जहां से हम लोग रात को ट्रैक करके आये थे और आप से और इस टाइम कीचेड है तो बड़ा ध्यान से जाना पड़ रहा है एक कदम सोच सोच के रहना पड़ रहा है और पीछे पूरी गैंग आ रही है साथ में आगे रवीश भाही जा रहे है इनके देखिए आप पैरों में कैसे कीचेड लग रहा है और पैर भी उठाना मु हमें यहां पर जाना है और वहां हमारी गाड़ी खड़ी हुई है तो यह तकरीबन दो किलोमेटर का ट्रैक है जो हमें करना है तो यहां से आप जब भी आएंगे तो गाड़ी अभी तक यहीं तक आती है यहां से कैम्प्स तक जो हमें ट्रैक करके आना है तकरीबन दो किलो हम लोग दस बजे अपने कैम्प से चले थे और इस वक्त टाइम हुआ है दस बज के 40 मिनिट और हम लोग पहुंच गया है वहाँ जहां हम लोगोंने अपनी गाड़ी पार्क की है तो लगबग 2 किलो मिटर का ट्रैक है जिसको कवर करने में हमें तकरीबन 40 मिनिट का टाइम ल और इस टाइम में आपको दिखा रहा हूं यहाँ पर यह ब्रीज अंडर कंस्ट्रक्शन है तो जब यह ब्रीज कंप्लीट हो जाएगा तो यहां से गाड़ियां वह उपर तक जाएंगी और यह जो रास्ता जाता है यह बिलिंग में जाके मिलता है तो यहां से हम लोग बि मिलता है यह ब्रीज दोस्तों आपको यहां पर मैं एक नई चीज दिखाने जा रहा हूं यह देख रहे हैं यह चोटा सा घर जैसा जो बना हुआ है यह एक्चुली घराट है घराट का मतलब है एक तईप की आटा चक्की जो पहले जमाने में लोग आटा बीजते थे पानी मैं वह आपको दिखा रहा हूं कि किस तरह से यहां पर आटा पीसा जाता है आज भी ट्रेडिशनली जैसा पहले के टाइम में लोग पीसा करते थे यह देखे गाइस यह क्या है यह देखे यह उपर नैचुरल सोर्स ऑफ वाटर है तो इन्होंने उस वाटर को यहां से डिस का दरवाजा खोलते हैं तो अगर मैं दिखा पाया आपको तो ये देखे इस टाइम तो गाइस यBox यह देखे लेह और यहां प्र फिर यह आता बनता है और यहां ऑटा यह आता बनता है और यह आता यहां पर आ कर निकलता consists देखें यहां अभी भी थोड़ा साथा बड़ा हुआ है और यह तराजू रखा हुआ है तो यह है पूरा ट्रेडिशनल आटा चक्की जिसको यहां हिमाचल की भाषा पे गराट का जाता है तो यह बहुत ही अच्छी चीज है अब तो हिमाचल में बहुत कम देखने के लिए म अब दूसरी साइड आ गया हुँ नीचे गराट के बिलकुल यह तर्वाइन है जो की वह देखिया पानी का प्रैशर उस पर बढ़ता है अब यह बंद की ही है तो इससे घूमती है तर्वाइन और इससे तीसा जाता है कि हम दोस्तों फाइनली पहुंच गया है हम लोग प्रैस कीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो की लेटस नोटिफिकेशन मिलती रहे ठीक है दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल एन टेक केर गुट बाई